Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो आपका Delhi Police Constable का एग्ज़ाम होने वाला है 14 नवंबर से 3 दिसंबर, उसी के हाल ही के टीसीएस के द्वारा पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहले आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन, 1772 में डेनियल रदरफोर्ड ने किस गंधहीन, रंगहीन, स्वादहीन और रासायनिक रूप से अक्रिय गैस का आविष्कार किया था और उसी समय सी डब्ल्यू शीले और एच कैवेंडिश ने इसे स्वतंत्र रूप से पृथक किया था? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी के प्रथम अध्यक्ष थे? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी के प्रथम अध्यक्ष थे डेमिट्रियोस विकलेस। कौन थे? डेमिट्रियोस विकलेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि करेवा निर्माण डैश में पाए जाते हैं। तो देखिए करेवा जो निर्माण है ना, ये कश्मीर हिमालय में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? कश्मीर हिमालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है, आर आई डी एफ का पूर्ण रूप क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड। क्या होता है? रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप फंड। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किसने लोक और आदिवासी नृत्य के साथ भारतीय शास्त्रीय नृत्य में यूरोपीय रंगमंच तकनीकों का उपयोग किया? उदय शंकर ने। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कितने ग्रह स्थलीय ग्रह हैं? कितने ग्रह स्थलीय ग्रह हैं? टोटल चार। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, ये वाला क्वेश्चन तो हो गया है। सातवां क्वेश्चन गाइस है, निम्नलिखित में से कौन मुगल सम्राट शाहजहां के सिंहासन का उत्तराधिकारी था? शाहजहां के सिंहासन का उत्तराधिकारी था औरंगजेब। कौन था? औरंगजेब। अगला क्वेश्चन देखेगा, ओलंपिक शीतकालीन खेल 2026 में खेले जाएंगे। ओलंपिक शीतकालीन खेल 2026 जो है ना, ये मिलानो कॉर्टिनो में खेले जाएंगे। कहाँ खेले जाएंगे? मिलानो कॉर्टिनो। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, भारतीय संविधान को अंगीकृत किए जाने के समय इसमें कितने मूल अधिकार थे? भारतीय संविधान को अंगीकृत किए जाने के समय इसमें कुल सात मूल अधिकार थे। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, उन्नीस सौ सत्तावन में किसने उस मॉडल को पुनर्परिभाषित किया जिस मॉडल ने इलेक्ट्रॉन युग्म स्थिर वैद्युत प्रतिकर्षण की सीमा के आधार पर अलग-अलग अणुओं के आकार को पूर्वानुमानित किया था? सो गाइस ये किया था न्यूहोम और गिलेस्पी ने। किसने किया था? न्यूहोम और गिलेस्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोपारकर और उनकी विश्वव्यापी पहला डांस फॉर ए कॉज का लोगो खालिस्तान सरकार द्वारा जारी एक आधिकारिक डाक टिकट पर मुद्रित किया जा रहा है। भूटान आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन क्या है, किस यौगिक की संरचना में चार कार्बन अणुओं से युक्त एक सतत लघु श्रृंखला वसा अम्ल शामिल होता है जो सामान्यतः पशु वसा और वनस्पति तेलों में स्ट्रीफाइड रूप में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है ब्यूटारिक अम्ल। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि मूल कर्तव्य संविधान के किस भाग में जोड़े गए हैं? देखिए जो मूल कर्तव्य है ना, ये संविधान के भाग चार ए में जोड़े गए हैं। किसमें जोड़े गए हैं? भाग चार ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, पुरुषों के लिए कबड्डी के मैदान की बीमाएं लंबाई चौड़ाई क्या होती हैं? देखिए पुरुषों के लिए कबड्डी के मैदान की जो बीमाएं होती हैं तेरह एम इंटू टेन एम, कितनी होती हैं? तेरह एम इंटू दस एम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, ये क्वेश्चंस आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे, लेकिन आप लोगों का जो रिस्पॉन्स है हमारे वीडियोस पर बहुत ही घटिया देखने को मिल रहा है इस समय। बिल्कुल भी रिस्पॉन्स आप लोगों का कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फिर भी मैं अपना काम करता रहूंगा। प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्योग उन्नयन योजना के तहत एक स्वयं सहायता समूह को सहायता के रूप में सीड कैपिटल प्रारंभिक पूंजी के रूप में कितनी राशि प्रदान की जाती है? टोटल इसमें देखिए चालीस हजार रुपए की राशि जो है वो प्रदान की जाती है। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति। कौन होता है? उपराष्ट्रपति।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किसने एक अभियान की रूपरेखा तैयार की जिसे रॉलेट सत्याग्रह के नाम से जाना गया? किसने एक अभियान की रूपरेखा तैयार की जिसे रॉलेट सत्याग्रह के नाम से जाना जा, जाना गया? महात्मा गांधी आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1950 में भारतीय संविधान द्वारा मूल रूप से कितने मूल अधिकार प्रदान किए गए थे? 1950 में भारतीय संविधान द्वारा मूल रूप से कुल 7 मूल अधिकार प्रदान किए गए थे। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a grain of sand in hourglass of time किस भारतीय राजनेता की आत्मकथा है? ये आत्मकथा अर्जुन सिंह की है। किसकी है? अर्जुन सिंह। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किस बहमनी सुल्तान ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से खीदर स्थानांतरित की थी? ये की थी अहमद शाह ने। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, बीटिंग रिट्रीट समारोह निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया था? तो देखिए बीटिंग रिट्रीट समारोह जो है ना, ये विजय चौक पर आयोजित किया गया था। तो विजय चौक आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन क्या है कि भारतीय भौतिक विज्ञानी सत्येंद्रनाथ बोस द्वारा दिए गए क्वांटम फॉर्मुलेशन के आधार पर अल्बर्ट आइंस्टीन ने किस वर्ष में पदार्थों की एक नई अवस्था बोस आइंस्टीन कंडेंसेट वीईसी का अनुमान लगाया था? वर्ष 1924 में। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन है लिथोई चनबम निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो देखिए लिथोई चनबम जो है ना, ये जूडो से संबंधित है। किससे संबंधित है? जूडो खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐहोल में रावण फाड़ी गुफा और दुर्गा मंदिर किस राजवंश की स्थापत्य शैली को चित्रित करते हैं? ऐहोल में रावण फाड़ी गुफा और दुर्गा मंदिर जो है ना, चालुक्य राजवंश स्थापत्य शैली को चित्रित करते हैं। तो चालुक्य आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चंस देखेगा, दिए गए कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें देखिए जो दूसरा ऑप्शन है जो है ये सही हो जाएगा, दूसरा और तीसरा। देखिए दूसरे में है मुख्यमंत्री राज्य सरकार के कानूनों और नीतियों को बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तीसरे में क्या है, राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि मुख्यमंत्री राज्य सरकार के कानूनों और नीतियों को बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है मुख्यमंत्री, और राज्य के राज्यपाल की जो नियुक्ति है ये राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।
क्वेश्चन क्या है, आप उन दवाओं को क्या कहते हैं जो ग्राही साइट से जुड़ती हैं और इसकी प्राकृतिक कार्य प्रणाली को नियंत्रित करती है? सही जवाब हो जाएगा एंगानोस्टिक, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से किसने बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित लिखी थी? तो देखिए बुद्ध की जो जीवनी है ना बुद्ध चरित, ये अश्वघोष के द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा लिखी गई थी? अश्वघोष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, ऋणों और अग्रिमों उधार राशियों की वसूली खालिस्तान का एक उदाहरण है। देखिए ऋणों और अग्रिमों उधार राशियों की वसूली का उदाहरण है पूंजीगत प्राप्तियों। क्या होगा? पूंजीगत प्राप्तियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि तारक केंद्र का मुख्य कार्य क्या है? देखिए तारक केंद्र का मुख्य कार्य होता है जंतु कोशिका में कोशिका विभाजन में मदद करना। क्या होता है? जंतु कोशिका में कोशिका विभाजन में मदद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पूर्व की ओर बहने वाली किस नदी की द्रोणी झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्यों को कवर करती है और इसका जल ग्रहण क्षेत्र उनतालीस हजार तैंतीस स्क्वायर किलोमीटर है? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ब्राह्मणी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कोशिका से भरे हुए तरल मैट्रिक्स को क्या कहा जाता है? कोशिका में भरे हुए तरल मैट्रिक्स को कहा जाता है कोशिका द्रव्य। क्या कहा जाता है? कोशिका द्रव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोनालू उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए बोनालू उत्सव जो है ना ये तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल, जनरल ने विलय नीति, व्यपगत का सिद्धांत, हड़प नीति तैयार किया था? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है कि थुल्लू नृत्य की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस राज्य में हुई? देखिए थुल्लू नृत्य की जो उत्पत्ति है ना ये केरल राज्य से हुई है, तो केरल आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, भारत के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने किशोर लड़कियों और लड़कों, छप्पन प्रतिशत लड़कियों और तीस प्रतिशत लड़कों में रकल-, रक्ताल्पता के उच्च प्रसार और घटनाओं की चुनौती से निपटने के लिए स-, साप्ताहिक आयरन और folic acid supplementation W I F S कार्यक्रम किस वर्ष में शुरू किया था? 2012 में शुरू किया था।
अगला क्वेश्चन देखेगा, on writing a memoir of the craft पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं स्टीफन किंग। कौन है? Stephen King. अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत के दिग्गज तानसेन अकबर से पूर्व निम्नलिखित में से किस दरबार में दरबारी गायक थे? संगीत के दिग्गज तानसेन अकबर से पूर्व रीवा के दरबार में गायक थे, तो रीवा आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारतीय मानसून के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? भारतीय मानसून के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? मानसूनी वर्षा देश की उच्चतम विशेषताओं से प्रभावित नहीं होती है, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए, मैंने अभी तक Delhi Police Constable के लगभग मैंने 45 वीडियो अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने इन सारे वीडियोस को अगर देख लिया तो मैं ये गारंटी दे रहा हूँ, जो जीके वाला सेक्शन है तो जीके वाले सेक्शन से आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, चाहे करंट अफेयर्स का हो, चाहे साइंस का हो या ज्योग्राफी का हो, यानी जीके का कोई भी क्वेश्चन होगा आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूं। लेकिन शर्त यह है कि जो भी मैंने 45 वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं, अगर आप लोगों ने उन वीडियो को देख लिया, लिंक मैंने उन सारे वीडियोस का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। ठीक है, तो जीके वाला सेक्शन जो है आपका, वहां से आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। लेकिन शर्त मेरी यही है कि आपको सारे के सारे ये वीडियो जो हैं वो देखने पड़ेंगे, तभी ये संभव है। क्योंकि मैंने आप लोगों को एसएससी स्टेनोग्राफर की तैयारी करवाई थी अपने दूसरे चैनल पे, तो ये बात आप लोगों को अच्छे से पता होगी जिन लोगों ने हमसे तैयारी की होगी। बाकी आप किस चैनल से तैयारी कर रहे हैं ये तो खैर हमको नहीं मालूम है, आप किसी, किसी से आप तैयारी कर रहे हो वो आपकी मर्जी है। हाँ, जीके सेक्शन की मैं गारंटी ले रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारत में श्रम बल सांख्यिकी प्रदान करने वाले व्यापक घरेलू सर्वेक्षण का नाम क्या है जो पहली बार 1955 में आयोजित किया गया था? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा रोजगार बेरोजगारी सर्वेक्षण EUS। अगला क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारतीय अर्थव्यवस्था की लक्ष्यगत वृद्धि क्या थी? देखिए, दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारतीय अर्थव्यवस्था की लक्षित वृद्धि दर थी 4.5%। कितनी थी? 4.5%। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, 2015 में प्रख्यात नृत्यांगना और डैश प्रतिपादक पद्म सुब्रमण्यम को राज्य पर्यटन विभाग द्वारा स्थापित केरल के प्रतिष्ठित कोरियोग्राफी पुरस्कार निशा गांधी पुरस्कार के लिए चुना गया था। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा भरतनाट्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कौन से बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? कौन से बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित? कांडला बंदरगाह, मोरमुगांव बंदरगाह, कोची बंदरगाह। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि डैश 2005 को कार्य के अधिकार के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह भारत सरकार द्वारा उन लोगों को एक वर्ष में 100 दिनों के रोजगार की गारंटी देता है जिन्हें कार्य की जरूरत है और जो कार्य करने में सक्षम है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है जून डैश में भारतीय रिजर्व बैंक ने माइक्रो फाइनेंस के विनियमन पर परामर्शी दस्तावेज प्रकाशित किया था वर्ष 2021 में। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। निम्नलिखित में से कौन 1946 में कांग्रेस द्वारा गठित अंतरिम सरकार के उपाध्यक्ष थे? 1946 में कांग्रेस द्वारा गठित अंतरिम सरकार के उपाध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी पवनें एशियाई महाद्वीप में हिमालय के उत्तरी अक्षांशों पर तिब्बती उच्च भूमि के लगभग समांतर में बहती हैं? जेट धाराएं। निम्नलिखित में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के आधारभूत संरचना बेसिक स्ट्रक्चर को स्थापित करते हुए कहा कि राज्य व्यवस्था पॉलिटी की लोकतांत्रिक प्रकृति आधारभूत संरचना बेसिक स्ट्रक्चर का अनिवार्य घटक है? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। अगला क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है असद अली खान निम्नलिखित में से किस भारतीय वाद्य यंत्र को बजाने के लिए जाने जाते हैं? असद अली खान जो है ना, ये रुद्रवीणा वाद्य यंत्र को बजाने के लिए जाने जाते हैं। तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का हमारा, भारत में पंचवर्षीय योज-, योजनाओं में न केवल योजना के 5 वर्षों में प्राप्त किए जाने वाले विशिष्ट उद्देश्य निर्धारित किए गए, बल्कि यह भी निर्धारित किया गया कि 20 वर्षों की अवधि में क्या हासिल किया जाना है। इस दीर्घकालिक योजना को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है परिक्षेप योजना। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है।